तेलंगाना में असेंबली इलेक्शंस होने वाले हैं। अभी से माहौल बहुत गर्म हो चुका है। बीजेपी का एमपी अरविंद धर्मपुरी ने कहा है कि कांग्रेस ने मुस्लिम्स को वोट बैंक की तरह इस्तेमाल किया है। बीआरएस पार्टी भी यही कर रही है। मुसलमानों को आगे बढ़ते हुए देख नहीं सकते और न मुसलमानों को आगे बढ़ाने का सोच सकते हैं। ये एक बीजेपी का एमपी बोल रहा है तेलंगाना में। और आगे अरविंद धर्मपुरी ने क्या क्या कहा है, चलिए देखते हैं।
देखिए, सात दशकों से ऊपर कांग्रेस ने मुसलमान को सिर्फ एक वोट के जैसा देखा। वही काम बीआरएस पार्टी पिछले दो दशकों से वही काम कर रहा है। सिर्फ अपीसमेंट है, अपलिफ्टमेंट ऑफ मुस्लिम्स नहीं है। मैं कविता हो, केसीआर हो, केटीआर हो, जो भी हो, ये बीआरएस फैमिली जो भी फैमिली पार्टी में कोई भी फैमिली मेंबर इसका जवाब दे दे कि आप लोग एक दलित बंधु स्कीम चला रहे दो साल से, आप, आप अभी तक एक परसेंट दलित को भी वो स्कीम इंप्लीमेंट नहीं किए, वन परसेंट ऑल्सो अभी भी वो स्कीम से पैसा नहीं मिला उनको, नाम के लिए कागज पे है, पर वो स्कीम के स्कीम में हर दलित फैमिली को दस लाख रुपयों का बेनिफिट होगा। फिर जुलाई 23 के दिन और एक जीओ निकला केसीआर की सरकार से कि हर मुसलमान फैमिली को एक लाख रुपए का बेनिफिट मिलेगा और उसका नाम दिया गया मुस्लिम बंधु। ये दस लाख दलित को और एक लाख मुस्लिम को, ये डिफरेंस मुझे समझ में नहीं आ रहा। मेरे हिसाब से मुस्लिम भी पिछड़े हैं, इकोनॉमिकली सोशली पिछड़े हैं, दलित भी सोशली इकोनॉमिकली पिछड़े हैं, पर केसीआर को ऐसा क्या पता है कि मुस्लिम को एक लाख काफी है कि वो एक लाख ही डिक्लेयर किए और दलित को दस लाख। ये डिफरेंस क्यों है, किस मुद्दे पर है, ऑन what basis, ये जरा लोगों को समझाना।
तो आप कहना ये चाह रहे हैं कि जैसे वो मुस्लिम।
मैं दस लाख और एक लाख, नौ लाख का जो डिफरेंस है वो क्यों है, मैं एक प्रश्न कर रहा हूं। आज दोनों भी चोर है। In regard to Muslims, Congress party और बीआरएस दोनों भी चोर है, दोनों भी मुस्लिम्स के लिए कुछ नहीं किए। इस देश में मुस्लिम सबसे बड़े बेनिफिशियरीज, हमारे फ्लैगशिप स्कीम्स आयुष्मान भारत, आवास योजना, ऐसे स्कीम्स जो है, इसके सबसे बड़े बेनिफिशियरीज मुस्लिम्स है। इसलिए मुस्लिम्स भी आज भारतीय जनता पार्टी को वोट डाल रहे हैं, स्पेशली वुमेन डाल रहे हैं। वो भी 2019 के बाद ट्रिपल तलाक का बैन होने के बाद मुस्लिम डिग-, मुस्लिम औरत डिग्निफाइड लाइफ जी रही है और सभी मुस्लिम स्पेशली वुमेन वो लोग यूसीसी का इंप्लीमेंटेशन का इंतजार कर रहे हैं। पर ये केसीआर की फैमिली, कोई समझाए फैमिली मेंबर, ये नौ लाख का डिफरेंस किस चीज के लिए है?